हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे कि beside और besides के बीच में क्या अंतर होता है और between और among के बीच में क्या अंतर होता है और इनका यूज़ कैसे करना चाहिए। तो सबसे पहले हम सीखेंगे beside और besides के बारे में। तो देखिए, beside मीन्स होता है पास में और besides मीन्स होता है के अतिरिक्त, अलावा या सिवाय। तो देखिए, इसके लिए मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बता सकती हूँ कि आप beside और besides Mai anter कैसे करेंगे। तो इसके लिए आप याद रखना एक लाइन बस कि beside के पास में एस अतिरिक्त है। मैंने क्या बोला? Beside के पास में एस अतिरिक्त है, यानी beside मीन्स हुआ पास में और एस अतिरिक्त है का मतलब हुआ कि beside में हमने एस लगा दिया तो हो गया besides, और इसका मतलब हुआ अतिरिक्त, यानी beside में एस अतिरिक्त लगते ही इसका मतलब हुआ अतिरिक्त। तो ठीक है, तो beside के बारे में हम सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो beside मीन्स तो आप जानते हो, इसका मतलब हुआ पास में। For example, Surabhi was sitting beside my mother. Surabhi मेरी माँ के पास में बैठी थी, यानी सुरभि कहाँ बैठी थी? मेरी माँ के पास में। I like to sit beside my friend. मैं अपने मित्र के पास बैठना पसंद करती हूँ। अब आ जाते हैं besides पर। Besides मीन्स होता है के अतिरिक्त, अलावा या सिवाय। और जैसे I have no friend besides Shivani, मेरी शिवानी के अतिरिक्त यानी शिवानी के सिवाय कोई फ्रेंड नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं, Ram speaks 4 language besides Hindi. Ram Hindi के सिवाय यानी हिंदी के अतिरिक्त 4 भाषाएं बोलता है। अब ये आपको अच्छे से आ गया होगा। अब आ जाते हैं between मीन्स क्या होता है और among मीन्स क्या होता है। तो देखिए, between मीन्स भी के बीच में होता है और among मीन्स भी के बीच में होता है, यानी between और among इन दोनों का हिंदी में अर्थ होता है के बीच में। दोनों शब्दों का अर्थ एक जैसा होने की वजह से छात्र अक्सर भ्रमित हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कि दोनों में क्या अंतर होता है। तो देखिए, between का प्रयोग हम तब करते हैं जब दो लोगों या दो वस्तुओं के बीच में संबंध दर्शाते हैं। जैसे distribute these apples between Ram and Shyam.
इन सेबों को राम और श्याम के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दो, बांट दो। यानी किन के बीच में बांट दो? राम और श्याम के बीच में। तो राम श्याम ये दो हो गए, इसीलिए हमने यहाँ पर बीच में के लिए between का यूज़ किया। अब आ जाते हैं दूसरे एग्जाम्पल पर। तो दूसरा एग्जाम्पल है इसी का, Rekha is sitting between Surabhi and Sarla. Means Rekha Surabhi और सरला के बीच में बैठी है। तो यहाँ पे दो जने हैं, सुरभि और सरला, तो इसीलिए बीच में के लिए हमने between का यूज़ किया। अब आ जाते हैं among पर। तो among का प्रयोग हम तब करते हैं जब दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के बीच में संबंध दर्शाना होता है। जैसे
Distribute these mangoes among Ram, Shyam and Hema.
Means इन आमों को राम, श्याम और हेमा के बीच में बांट दो। यानी कि यहाँ पे क्या दो से ज़्यादा व्यक्ति हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर बीच में के लिए among का यूज़ किया। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, जैसे the teacher was sitting among the students. अध्यापक विद्यार्थियों के बीच में बैठे थे। तो यहाँ पे क्या स्टूडेंट्स हैं, तो ये दो से अधिक हुए, स्टूडेंट एक या दो तो होगा नहीं, इसलिए स्टूडेंट्स लगाया गया है यहाँ पर। तो टीचर कहाँ बैठे हैं? बहुत सारे स्टूडेंट्स के बीच में बैठे हुए हैं, इसीलिए हमने बीच में के लिए among का यूज़ किया। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार हमने between और among के यूज़ करना सीखा और beside और besides में अंतर समझ के उसका यूज़ करना सीखा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।